Hi guys, welcome back to my channel. तो आज हम बनाएंगे गाइस मसाला भिंडी। भिंडी तो आपने बहुत तरीके से बनाई होगी, लेकिन जो आज हम बनाने वाले हैं वो बिना किसी टमाटर या बिना किसी ख़ास मसालों के ही हम बनाएंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने आधा किलो भिंडी लिया था, इसी के साथ मैंने हरी मिर्च, एक बड़ा कटा हुआ प्याज ले लिया है। तो मसाले में हम बस इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी सी हम डालेंगे इसमें यहाँ पर हल्दी। हल्दी डालने के बाद हम थोड़ी सी डालेंगे इसमें यहाँ पर Garam masala. तो Garam masala मैंने डाल दिया है। Garam masala वैसे ऑप्शनल है, आप डाल भी सकते हैं नहीं भी। बाकी इसके साथ हम डालेंगे यहाँ पे पिसा हुआ धनिया। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच इसमें पिसा हुआ धनिया डाल लिया है। धनिया डालने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा Chaat masala. Chaat masala हम इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि इससे क्या होता है, भिंडी में बहुत ही अच्छा एकदम खुशबू भी बहुत अच्छी आती है खट्टी मीठी, और इसमें स्वाद भी बहुत अच्छा आता है। तो ये भी ऑप्शनल है, आप अगर डालना चाहते हैं तो। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम डालेंगे कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच तेल। तेल जब हमारा गर्म हो जाएगा हम इसमें ऐड करेंगे जीरा। तो जीरा मैंने डाल दिया है, आप देख सकते हो तेल है हमारा बिल्कुल गर्म हो चुका है क्योंकि हमने जो कढ़ाई है मीडियम फ्लेम पर यहाँ पर रखी हुई है। तो जब ये जीरा हमारा ब्राउन हो जाएगा हम इसमें ऐड करेंगे भिंडी। तो जो हमने पहले बारीक बारीक कट करके रखी हुई थी भिंडी को, वो हम सारी इसमें डाल देंगे। तो यहाँ पर एक बात आपको ध्यान रखना है गाइस, जो भिंडी की शेप है वो आपको छोटी-छोटी ही कट करनी है। काफ़ी लोग क्या करते हैं, बड़ी-बड़ी भिंडी काट लेते हैं। तो सारी भिंडी मिलाने के बाद अब इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक। नमक से क्या होता है, सब्ज़ी हमारी बहुत ही जल्दी गल जाती है। तो यहाँ पर हम सारा इसमें जो नमक है हमने डाल दिया है एंड हम इसको मिक्स कर देंगे बहुत अच्छी तरीके से और इसको पाँच से दस मिनट के लिए ढककर रख देंगे। जब आप इसको दस मिनट बाद चेक करेंगे तो जो हमारी भिंडी है कुछ इस तरीके से हो जाएगी और आप देख सकते हैं ये कितनी एकदम उबली उबली सी लग रही है क्योंकि ये स्टीम में पूरी अच्छी तरीके से पक चुकी है। तो यस, मैं इसको मिक्स कर देती हूँ अच्छे से। तो भिंडी मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे मसाले जो हमने पहले से कटोरे में निकाल कर रखे हुए थे। तो सारे मैं मसाले इसमें डाल दूँगी यहाँ पर। तो यस, सारे मसाले डल गए हैं। अब हम क्या करेंगे, इन मसालों को हम इसमें बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। तो आप देख सकते हो जो मसाले थे हमारे वो भिंडी में बहुत ही अच्छी तरीके से लिपट गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे कटी हुई प्याज और कटा हुआ हरी मिर्च। तो यहाँ पर हम इसमें कटा हुआ प्याज और कटी हुई हरी मिर्च डाल रहे हैं। तो अब आपको उसको बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है और यहाँ पर जो गैस की फ्लेम है आपको लो ही रखनी है, वरना भिंडी क्या है जल भी सकती है हमारी। और हमने इसमें पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं किया है गाइस।
प्याज को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसको पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो जब हम पाँच मिनट बाद देखेंगे तो Bhindi हमारी कुछ इस तरीके से हो जाएगी और इसमें जो हमारे प्याज, मिर्च सब कुछ जो हमने डाला था मसाला पूरे तरीके से एकदम भुन चुके हैं, फ्राई हो चुके हैं। तो यहाँ पर जो Bhindi हमारी है बनकर तैयार हो चुकी है एकदम। तो यस, ये मसाला भिंडी एकदम रेडी है। होप आपको रेसिपी अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब, शेयर करना मत भूलना।